kala chana सेवन करने के बाद अगर आपको पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस बनने लगता है, पेट में आपको हल्का हल्का दर्द शुरू हो जाता है, या फिर आपको पेट में काफ़ी ज़्यादा फूला फूला सा लगता है, भारीपन सा महसूस होता है, या फिर आपका पेट ठीक तरीके से साफ नहीं हो पा रहा, तो इसका मतलब ये है कि काला चना आपको नुकसान कर रहा है। तो आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस चीज़ को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, आपको काले चने का सेवन कैसे करना चाहिए जिससे कि आपकी ये सारी प्रॉब्लम धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। साथ ही इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सुबह खाली पेट जब आप लोग काले चने का सेवन करते हैं तो आप लोग कौन सी ऐसी गलती करते हैं जिससे कि आपको काला चना नुकसान कर सकता है। आप लोग सुबह खाली पेट काला चना खाते हुए किन्हीं एक चीज़ को मिला करके सेवन करते हैं जिसकी वजह से आपको नुकसान करता है। तो आगे इस वीडियो में मैं आपको इस गलती के बारे में बताने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी बीमारी में आपको काले चने का सेवन नहीं करना चाहिए, किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये वीडियो देखना आपके के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको ये सारी बातें अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। तो आइए बिना देरी किए फटाफट जानते हैं काला चने से जुड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो आपको काला चना सेवन करने के बाद आपको जो पेट से रिलेटेड समस्या होती है, पेट में गैस बनता है, पेट में दर्द होता है, फूला फूला भारीपन सा लगता है, या फिर आपका पेट ठीक तरीके से साफ नहीं हो रहा, तो इसके पीछे देखिए एक ही रीज़न है। अगर आपको काला चना सेवन करने का सही तरीके के बारे में पता लग गया तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाएगी। सही तरीके में भी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है क्वांटिटी, कि आपको काले चने का सेवन आखिर कितना करना चाहिए। तो ये देखिए एज टू एज डिपेंड करता है, यानी कि अगर आपकी उम्र 10 साल है, 20 साल है, 30 साल है, तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको कितना काले चने का सेवन करना है। लेकिन इसके पीछे सबसे पहले मैं आपको रीज़न बता देता हूँ। इसका रीज़न ये है कि आपको पेट से रिलेटेड इसलिए ऐसी समस्या दिखती है क्योंकि काले चने में फाइबर की जो मात्रा काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट है, जिसकी वजह से आपको ऐसा होता है। तो आपको काले चने का सेवन इसलिए लिमिट अमाउंट में करना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपकी उम्र अगर 10 साल है तो आपके मुट्ठी में जितना काला चना आ रहा है उतना काला चना आपको पानी में भिगोना है, फिर आपको सुबह सुबह सेवन करना है। अगर आपकी उम्र 30 साल है तो आपकी मुट्ठी में जितना काला चना आ रहा है उतना काला चना आपको भिगाना है और पूरी रात भर भिगोने के बाद सुबह सुबह आपको सेवन करना है। अगर आपकी उम्र 50 साल है, 60 साल है, सेम उसी तरीके से आपकी मुट्ठी में जितना काला चना आ रहा है उतना भिगोना है पानी में और पूरी रात भर भिगोने के बाद सुबह सुबह आपको सेवन करना है। ये है सही तरीका। अगर आप सिर्फ इतना ही कर लेंगे ना तो आपको पेट से रिलेटेड सारी समस्या ठीक हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा लोग जो सुबह खाली पेट काले चना सेवन करते वक्त जो गलती करते हैं, जिसकी वजह से उनको काले चने के नुकसान दिखना स्टार्ट हो जाते हैं, वो ये कि काले चने में आप लोग एक चीज़ मिला करके सेवन करते हैं, वो है आमचूर पाउडर। अगर आप लोग आमचूर पाउडर काले चने में मिला करके सेवन करेंगे तो इससे आपके शरीर में सूजन जो वो बढ़ सकती है, साथ ही साथ आपको और भी कई बड़े नुकसान देखने को मिल सकते हैं। इसलिए कभी भी आपको आमचूर पाउडर काले चने में मिला करके सेवन नहीं करना है। आपको सिंपल काले चने में आप जो है हल्का नमक मिला करके सेवन कर सकते हैं और उसमें भी आपको सेंधा नमक मिलाना है। बाकी आप प्याज और टमाटर काट करके भी आपके टेस्ट ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस तरीके से सेवन करेंगे। बाकी आप जितना हो सके उतना सिंपल सेवन करें। इसके अलावा आप लोग काले चने का सेवन गुड़ के साथ कर सकते हैं। अगर आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा कमजोरी है, खून की कमी है, तो उस केस में गुड़ के साथ सेवन करना भी काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा करेगा। यहाँ पर गुड़ जो आपको अच्छी क्वालिटी का सेवन करना है। बाकी देखिए काले चने का सेवन करने का अलग अलग तरीका आप सब्जी के रूप में सेवन कर सकते हैं, लेकिन डेली बेसिस पर जब आप सेवन करेंगे तो या तो आप पानी में भिगो करके करें या फिर जो roastedchana होता है उसका आप सेवन कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करेगा। लेकिन उसमें भी आपको ये बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि आपको छिलके के साथ ही सेवन करना है, जिससे कि आपको प्रॉपर उसके फ़ायदे जो देखने को मिलेंगे। अभी बात कर लेते हैं कि काले चने का सेवन आपको कौन-कौन सी बीमारियों में नहीं करना चाहिए, किन बीमारियों में आपको नुकसान कर सकता है। तो देखिए, एलर्जी के केस में आपको kala chana नुकसान कर सकता है। कई बार ऐसा होता है कि आपकी बॉडी को खुद ही नहीं पता लग पाता कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है, जिसकी वजह से कभी-कभार क्या होता है कि kala chana सेवन करने के बाद अगर आपको आंखों से पानी आ रहा है, आपको स्किन में काफ़ी ज़्यादा खुजली हो रहा है, आपको काफ़ी ज़्यादा छींकें आ रही है, आपकी स्किन में रेडनेस हो गया, तो आप यूँ समझिए कि कहीं ना कहीं काले चने से आपको एलर्जी है। तो उस केस में आप थोड़े टाइम के लिए kala chana बंद करके आप पता लगा सकते हैं कि क्या आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो रही है या फिर नहीं। अगर नहीं ठीक हो रही फिर आप ज़रूर से ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। दूसरा ये कि आपको किडनी की बीमारी में काले चने का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए किडनी के स्टोन के केस में तो काफ़ी ज़्यादा और नुकसान करेगा, क्योंकि काले चने में ऑक्सीलेट प्रेजेंट होता है जो कि किडनी स्टोन के फॉर्मेशन को और ज़्यादा बढ़ा सकता है। तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है और जितने भी किडनी पेशेंट है वो आप लोग अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, क्योंकि काले चने में देखिए न्यूट्रिएंट्स की मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट होती है जो कि किडनी के पेशेंट को मना किया जाता है। यहाँ पर जो तीसरी बीमारी है कि अर्थराइटिस के केस में भी आपको काले चने का सेवन नहीं करना चाहिए, उस टाइम पर भी आपको नुकसान कर सकता है, क्योंकि काले चने का जब आप सेवन करेंगे तो आपकी बॉडी में यूरिक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ सकता है, जिससे कि अर्थराइटिस के केस में आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान करेगा। तो इस बात का भी जरूर ध्यान रखें। यहाँ पर जो फोर्थ बीमारी है कि अगर आपको स्किन से रिलेटेड पहले से ही कोई बीमारी है तो उस केस में आपको काले चने का सेवन जो अपने डॉक्टर से पूछ करके ही करना है, क्योंकि अगर आप अपनी मर्जी से काले चने का सेवन उस टाइम पर करना स्टार्ट कर देंगे तो स्किन से रिलेटेड अभी आपको जो भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम बढ़ सकती है, इसलिए आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। तो ये कुछ बीमारियां जिन बीमारियों में आपको काले चने का सेवन नहीं करना चाहिए, या फिर आप अपने डॉक्टर से ज़रूर एक बार कंसल्ट करके फिर ही आप सेवन करें। बाकी अन्य कोई बीमारी में अगर आपकी रेगुलर बेसिस पर ट्रीटमेंट चल रहा है, डेली बेसिस पर दवाइयाँ ले रहे हैं, तो उस टाइम पर भी आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ करके ही काले चने का सेवन डेली बेसिस पर करना स्टार्ट करें। अब बात करते हैं डाउट के बारे में, जो अक्सर लोगों को काले चने से रिलेटेड कंफ्यूजन रहती है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला डाउट है कि 50 ग्राम काले चने में आखिर कितना प्रोटीन प्रेजेंट होता है। तो देखिए 50 ग्राम काले चने में 10 ग्राम के आसपास प्रोटीन प्रेजेंट होता है और kala chana फेमस भी इसलिए क्योंकि काले चने में बहुत ही अच्छा प्रोटीन होता है। तो अगर आप अपने बॉडी की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरी करना चाहते हैं तो आप सत्तू के रूप में काले चने का सेवन जो डेली बेसिस पर जरूर करें। यहाँ पर जो दूसरा डाउट है कि आखिर काले चने को कितना टाइम भिगो करके उसके बाद सेवन करना है। तो देखिए कम से कम आपको 8 घंटे काले चने को जरूर भिगोना चाहिए, उसके बाद ही आपको सेवन करना है। तीसरा जो डाउट रहता है कि आखिर कितना kala chana आपको भिगोना है, तो मैंने आपको बता दिया कि एज टू एज डिपेंड करता है, आपकी एज के हिसाब से जितना मुट्ठी में kala chana है उतना आपको पानी में भिगो करके सेवन जो वो करना है। यहाँ पर जो लास्ट डाउट है कि भीगे हुए काले चने का सेवन आखिर कब करना चाहिए, तो देखिए सुबह सुबह खाली पेट सेवन करेंगे तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा, स्पेशली हार्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदा रहता है। इसके अलावा बॉडी से कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करता है और ओवरऑल हमारी बॉडी को होल्ड एनर्जी देने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो काले चने का सेवन सुबह सुबह खाली पेट करें, सबसे ज़्यादा आपको 100% यहाँ पर आपको फायदा जो इसका देखने को मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि आज की डेट में काले चने का सेवन करना क्यों इतना ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके पीछे देखिए चार रीज़न है।
सबसे पहला रीज़न ये है कि काले चने में फाइबर की जो मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है और फाइबर प्रेजेंट होने की वजह से हमें पेट से रिलेटेड कभी भी कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। और आप लोगों को जैसा पता ही है कि अगर हमारा पेट प्रॉपर तरीके से हेल्दी रहेगा तो तकरीबन 90 से 95 परसेंट बीमारियाँ जो है हमारे शरीर की यूँ ही खत्म होगी। साथ ही साथ मैंने आपको पहले बताया है कि फाइबर देखिए इसमें अच्छा प्रेजेंट है, लेकिन आपको ज़्यादा मात्रा में सेवन नहीं करना है, नहीं तो फिर आपको पेट से रिलेटेड नुकसान भी देखने को मिल सकता है। तो इस बात का भी जरूर ध्यान रखें, लिमिट क्वांटिटी में ही आपको सेवन करना है। दूसरा रीज़न ये है कि काले चने में जो प्रोटीन की मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है और प्रोटीन प्रेजेंट होने की वजह से हमारे मसल्स बिल्डिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। मसल्स को रिपेयर करने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। ओवरऑल हमारे बॉडी को हेल्दी और फिट रखने में भी kala chana काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। तीसरा रीज़न ये है कि काले चने में एंटीऑक्सीडेंट की जो मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में जो भी हार्मफुल फ्री रेडिकल्स है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे पूरे ओवरऑल बॉडी पर इसका असर देखने को मिलता है। हमारे जितने भी ऑर्गन प्रेजेंट है, चाहे लीवर, किडनी, हार्ट, इन सभी को हेल्दी रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, इनकी लाइफ को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाता है। यहाँ पर जो लास्ट फोर्थ रीज़न है कि काले चने का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से जो शुगर के मरीज है वो भी काले चने का सेवन कर सकते हैं, जिससे कि ब्लड शुगर लेवल जो है वो नहीं बढ़ेगा, कंट्रोल में रहेगा, लेकिन आपको लिमिट अमाउंट में ही सेवन करना है। तो यहाँ पर मैंने आपको काले चने से रिलेटेड कुछ ज़रूरी बातों के बारे में बताया जो हर किसी को पता होना चाहिए। अगर आप काले चने से रिलेटेड फ़ायदों के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको वीडियो हो रही है, आप उस वीडियो पर क्लिक करके काले चने से रिलेटेड फ़ायदों के बारे में भी जान सकते हैं। आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वाली video कैसी लगी। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतने ही। अगर आपको video पसंद आई है तो इस video को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।